हेलो मेरे चैंपियन, क्या हालचाल है आप लोगों के? एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका आपके अपने परिवार Accountingguru में। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं आपका CUET 2024 का SUBJECT SYLLABUS WISE। तो भाई सीधी सी बात है, आप लोग तैयारी कर रहे हो अपने बोर्ड एग्ज़ाम की, तो बोर्ड एग्ज़ाम के साथ साथ आप लोगों के मन में ये भी है कि आफ्टर द बोर्ड एग्ज़ाम हम लोगों को बड़े कॉलेज में एडमिशन लेना है। तो बड़े कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको एक एंट्रेंस पास करना पड़ेगा और उस एंट्रेंस का नाम आपका क्या है, CUET। तो अब एज अ commerce स्टूडेंट हमको क्या-क्या पढ़ना है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप एक चीज़ जानो, आप ये जो C U, CUET का पेपर दोगे ना, इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप ऑलरेडी पढ़कर आ चुके हो। अब क्या-क्या वो पोर्शन है हम उसको वन बाय वन क्या कर लेते हैं, देख लेते हैं। तो देखो सबसे पहले आपको क्या देखना है, अकाउंटेंसी है। तो अकाउंटेंसी में अगर आप यहाँ पर देखो तो यहाँ पे आपका यूनिट 1 जो कि आपको दिख रहा है, तो यूनिट 1 में आप देखो क्या है आपका नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, ये आप क्लास ट्वेल्थ में ऑलरेडी पढ़ रहे हो, ठीक है। फिर उसके बाद आपका क्या है, अकाउंटिंग फॉर द पार्टनरशिप, ये भी आप पढ़ रहे हो। फिर उसके बाद कहता है रिकंस्ट्रक्शन ऑफ द पार्टनरशिप। इस रिकंस्ट्रक्शन ऑफ पार्टनरशिप की जब आप बात करते हो तो यहाँ पे आपका एडमिशन, यहाँ पे आपका क्या आ जाता है, एडमिशन, यहाँ पे आपका आ जाता है रिटायरमेंट, और रिटायरमेंट के साथ फिर आ जाता है आपका क्या, डेथ, ठीक है। ये आपका क्या आ जाता है, डेथ। ये वाला पॉइंट आप मत देखिए क्योंकि यूनिट 4 और यूनिट 5 एक साथ आपका लिख उठा है, तो ये आप छोड़ दीजिए। तो आप देखो जो पार्टनरशिप पढ़ रहे हो ना, उस पार्टनरशिप से भी आपके क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे, चाहे वो एडमिशन के हों, चाहे वो रिटायरमेंट के हों, चाहे वो आपके किसके हों, डेथ के ही क्यों ना हो। और डेथ के बाद फिर आपको एक और चैप्टर जो कि आपका है यूनिट नंबर 4, जिसे हम कहेंगे डिसोल्यूशन ऑफ द पार्टनरशिप। अब देखो डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप की जब हम बात करते हैं, जब हम किसकी बात करते हैं, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप की जब हम बात करते हैं, तो इसमें जो भी आपके कंटेंट हैं, चाहे वो रियलाइजेशन को लेकर हो, चाहे पार्टनर कैपिटल को लेकर हो, चाहे वो आपके कैश को लेकर हो, वो सारे आपको पूछे जाएंगे, वो सारे आपसे उनमें से ही क्वेश्चन क्या किए जाएंगे, पुटअप किए जाएंगे। क्लियर हो गया? तो ये हो गया आपका पार्टनरशिप। आफ्टर द पार्टनरशिप फिर आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, accounting for the shares and debenture capital. अब देखो जब आप शेयर्स और डेवेंचर की बात करते हो तो जिसमें आपने introduction of company, issue of the share, issue of the, uh, forfeit of the share, ठीक है, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है। साथ ही साथ जो शेयर के साथ आपका इक्विटी आएगा, इक्विटी के बाद आपका प्रेफरेंस भी आएगा। बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर।
क्या प्रेफरेंस से भी रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे? बिल्कुल आएंगे। क्या लिखा है? अकाउंटिंग फॉर शेयर लिखा है ना। तो फिर उसके बाद आपका क्या है? डेवेंचर। तो डेवेंचर में आपका इशू ऑफ द डेवेंचर और डेवेंचर के साथ साथ आपका रिडम्पशन ऑफ द डेवेंचर, जिसके आपको मेथड भी क्या करने होंगे, पढ़ने होंगे। पॉइंट क्लियर हो गया। फिर उसके बाद अगला पॉइंट है आपका change, statement of the change in financial position. अब देखो statement in change in financial position अगर आपको याद हो तो आपने जो तीसरी बुक पढ़ी है उस तीसरी बुक में इन चीज़ों को आपको क्या करना है, कंसीडर करना है, जिसमें आपका कंपैरेटिव स्टेटमेंट आ जाता है, जिसमें आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट आ जाता है, जिसमें आपको प्रॉपर बैलेंस शीट बनानी होती है। ये सारी चीज़ें आपको क्या करनी है, पढ़ के जानी है आपके अपने इस एंट्रेंस पेपर के लिए। इतना पॉइंट क्लियर हो गया। अब दूसरा बड़ा, दूसरी बड़ी बात ये हो गया आपका पार्ट वन। अब पार्ट टू की जब आप बात करते हो ना, तो ये पार्ट टू हम लोग पढ़े नहीं हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही होती है, चाहे आप सीबीएसई के स्टूडेंट हो, चाहे आप यूपी के स्टूडेंट हो, या हो सकता है कि आप किसी अदर स्टेट के स्टूडेंट हो, तो हम लोग कंप्यूटराइज्ड ACCOUNTING नहीं पढ़ते हैं। बड़ी समस्या तो यही होती है। ठीक है, कुछ यूनिवर्सिटी में कुछ, अ, बोर्ड में पढ़ाया जाता है, लेकिन बेसिकली सीबीएसई और यूपी में नहीं पढ़ाया जाता। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है। तो आपको इससे भी रिलेटेड इसको भी निपटना पड़ेगा भाई। सीधी सी बात है, क्या है कंप्यूटराइज ACCOUNTING. तो कंप्यूटराइज ACCOUNTING की जब आप बात करते हो तो इसमें हमें क्या करना है, चार यूनिट पढ़ना है। कहता है overview of the computerise accounting, फिर कहता है using of the computerise accounting system, फिर कहता है using, uh, using of the DMS जिसे हम डाटा मैनेजमेंट सिस्टम कहते हैं, और फिर लास्ट क्या है आपका accounting application for the electronic spreadsheet जिसे आप एक्सेल भी कहते हो। तो बाबू ये आपका ACCOUNTING का पूरा का पूरा टॉपिक है जिसे हम पार्ट वन और पार्ट टू के नाम से जानते हैं। परेशान ना होइए, Accounting Guru में ये सारी चीजें आपको पढ़ाई जाएंगी। अगर आप पढ़ने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो जो नीचे आपका नंबर दिया गया है उस नंबर पे आप हमें जरूर व्हाट्सएप करिए, जरूर कॉल करिए और अपनी अपकमिंग बैच को आप रजिस्टर्ड कर लीजिए। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं, ये तो हो गया हमारा ACCOUNTING का syllabus। अब जो दूसरा हमारा पोर्शन होता है जिसे हम कहते हैं आपका, देखो आपकी स्क्रीन पे है, दूसरा हमारा क्या है, बिजनेस स्टडी। तो जब आप बिजनेस स्टडी की बात करते हो तो आपको एक से लेकर तेरह यूनिट को पढ़ना पड़ेगा, यानी क्लास 11 से लेकर क्लास 12 वाला भी आपको रखना पड़ेगा। और दूसरी बड़ी बात, एक नई चीज जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है वो है आपका क्या, इंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, है ना। इंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, थोड़ा सा दिमाग घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है सर? घूम रहा है, थोड़ा थोड़ा घूम रहा है, कोई दिक्कत नहीं, हम आपको कराएंगे ना, काहे परेशान हो आप। देखो यूनिट वन में क्या है, nature and significance of the management, nature and significant of the क्या, मैनेजमेंट, ये आपका पहला है। दूसरा, एक मिनट।
ठीक है, पहला क्या है, nature and significance of the management, दूसरा क्या है, principle of the management, business environment, planning, organising, staffing, directing, controlling, business finance, market, financial market, marketing, consumer protection और लास्ट क्या है आपका एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट। तो ये आपके बिजनेस के चैप्टर हैं जो कि आपको क्या करने हैं, पढ़ने हैं। फिर उसके बाद हम अगले पोर्शन की तरफ चलते हैं, वो है आपका इकोनॉमिक्स। देखो इकोनॉमिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि इसमें आपको देखो माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स और इंडियन इकोनॉमिक्स डेवलपमेंट, यानी कहने का मतलब है आपको सब पढ़ना है, इलेवन ट्वेल्थ और आपका नया ये इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ये भी आपको क्या करना है, पढ़ना है। तो निश्चिंत रहिए, पढ़ाया जाएगा, परेशान बिल्कुल ना होइए। अब देखो इकोनॉमिक्स के बाद अगला जो आपका मेन जो होता है जिसे हम कहते हैं जर्नल टेस्ट। अब ये जो जर्नल टेस्ट है ना, बहुत से बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सर इसमें क्या क्या आएगा। देखो इसमें क्या क्या आएगा, देखो इसमें क्या है कि कहता है जनरल नॉलेज आपको चाहिए, करंट अफेयर के बारे में आपको जानना है। फिर कहता है general mental ability, numerical ability, reasoning. अब रीजनिंग के जो पोर्शन है वो सुन लो, simple application of the basic mathematics concept, quantitative arithmetic, algebra, geometric, फिर मेजरमेंट एंड स्टैटिक्स और फिर लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग। तो ये आपके जर्नल टेस्ट के पोर्शन है जो कि आपके चौथा पार्ट है, जो कि आपका क्या है, चौथा पार्ट है। सर इसके अलावा भी कुछ और पढ़ना है क्या? इसके अलावा भी कुछ और पढ़ना है? बिल्कुल पढ़ना है। ये देखो एंटरप्रेन्योरशिप, जो कि आप लोगों ने नहीं पढ़ा है, कुछ लोगों ने कुछ बोर्ड में इसको पढ़ाया, स्टार्ट कराया जा चुका है, लेकिन अभी आप लोगों में नहीं पढ़ा होगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, हम पढ़ाएंगे, निश्चिंत रहिए। आप Accounting Guru चैनल से पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब सीधी सी बात है, हम आपको बेस्ट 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 ही देंगे, इसके लिए आप निश्चिंत रहिए। ठीक है, देखो एंटरप्रेन्योरशिप में हमें क्या करना है, एक से लेकर छह यूनिट पढ़नी है। पहला है entrepreneurial opportunity, planning, marketing, growth strategy, arithmetics और मोबिलाइजेशन, रिसोर्सेस मोबिलाइजेशन। तो ये आपके छह यूनिट हैं जो कि हम लोगों को एंटरप्रेन्योरशिप में क्या करना है, पढ़ना है। सर और कुछ भी पढ़ना है क्या? देखो जी बिल्कुल पढ़ना है। अगर आपने क्या ले रखा है, अगर आपने फिजिकल एजुकेशन भी आपको क्या करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। देखो फिजिकल एजुकेशन को कुछ जगह पे योगा भी कहा जाता है या जिसे आप एनसीसी भी कहते हैं। सर इसमें क्या क्या करना है, इसमें छह यूनिट आपको पढ़ना है। Sociological aspect of the physical education, training method, career aspect in the physical education, health education and health problem, sports injury and first aid. फिर कहता है test and measurement in the sports, biomedical sports and physiological and the scope, तो स्पोर्ट्स। तो ये आपके किस में आ जाएंगे, फिजिकल आपका आ जाएगा, फिजिकल एजुकेशन में आ जाएगा, जिसे आप एनसीसी भी कहते हो। ठीक है सर, और भी कुछ पढ़ना है क्या? कुछ नहीं पढ़ना है अब।
इतना पढ़ लो मालिक, इतने में आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे और जो आपका सपना है, जो कि आपने सोचा है कि आप एक अपने हिंदुस्तान के बेस्ट बेस्ट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो ना, वो आपका पूरा हो जाएगा। ठीक है, बाकी कोई भी समस्या अगर आपको रहे किसी भी चीज़ को लेकर, कोई चीज़ आपको ना समझ में आई हो तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। नीचे जो नंबर दिया गया है उस नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हो। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। Okay, bye bye, bye bye, जय हिंद, जय भोलेनाथ।